हेलो एवरीवन, आज मेरे घर में बच्चों का veg cutlet खाने का बहुत मन था। और veg cutlet कौन से? जो ट्रेन में मिलते हैं, उनका स्वाद कुछ अलग सा होता है। जिसने ट्रेन में यात्रा की है उनको पता होगा कि कितने डिफरेंट लगते हैं खाने में। चलिए आज हम लोग veg cutlet बनाते हैं रेलवे वाले। अब कटलेट बनाने के लिए हम सबसे पहले ब्रेड का पैकेट लेंगे और कुछ वेजिटेबल्स लिए हैं। वेजिटेबल में मैंने एक गाजर ली है, एक चुकंदर लिया है, एक कप बीन्स ली है और एक कप हरी मटर ली है। इन वेजिटेबल को मैंने अच्छे से धो के पहले ही साफ़ कर लिया है। गाजर को ऊपर से छील लिया है और बीट को भी छील लिया है। अब इनको हम छोटा-छोटा काट लेंगे, लेकिन मैंने छोटा-छोटा हाथ से नहीं काटा है, बहुत टाइम लगता है, तो मैंने चॉपर से चॉप कर लिया है। ये देखिए सारी वेजिटेबल्स हमारी चॉप हो गई हैं। अब पैन चढ़ाएंगे। पैन में मैंने दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डाला है। अब आधी चम्मच जीरा डालेंगे और थोड़ी सी हींग डालेंगे। तीन मैंने हरी मिर्च ली है, उन्हें छोटा-छोटा काट लिया है। एक चम्मच मैंने अदरक को कद्दूकस से कस लिया है। वन फोर चम्मच हल्दी डालेंगे, दो छोटी चम्मच हम पिसे धनिया पाउडर डालेंगे और जो भी वेजिटेबल थे इसी मसाले में हम सारे वेजिटेबल को डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें हम एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, मैंने थोड़ा कम लिया है, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। आधी चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे, वन फोर चम्मच हम गरम मसाला पाउडर डालेंगे। एक चुटकी मैंने काली मिर्च ली है और थोड़ा सा मैंने नमक लिया है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। सब्जियों को हल्का सा पकने देंगे एक दो मिनट के लिए, बहुत ज़्यादा इन्हें गलाना नहीं है, बस हल्का सा पकाना है। अब इनको हम ठंडा होने के लिए अलग प्लेट में निकाल के रख देंगे। पाँच से छः, अ, मीडियम साइज़ के आलू थे, वो मैंने बॉईल कर लिए हैं पहले से। अब उन्हें हमने छील लिया है। अब देखिए मैशर से मैश कर लेंगे अच्छी तरीके से, जिससे कि बिल्कुल आलू खड़े-खड़े नहीं रहें। आलू को बिल्कुल सॉफ्ट कर देना है। देखिए आलू सभी सॉफ्ट हो गए हैं। अब जो वेजिटेबल हमने ठंडा होने के लिए रखे थे वो सभी हम आलू में मिला देंगे और बहुत ही हल्के हाथ से मिलाना है, बहुत तेज़ इसको आटे की तरह नहीं मिलाना है, एकदम हल्के हाथ से, सॉफ्ट हाथ से मिलाना है। अब दो चम्मच हम कॉर्नफ्लोर डालेंगे और छः बड़े चम्मच हम ब्रेड क्रम्स डालेंगे। अब वेजिटेबल के साथ इनको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और बहुत हल्के हाथ से मिक्स करना है, बहुत तेज़ हाथ से नहीं मिक्स करना है। आपको मैंने पहले ही बताया है, जिससे एकदम अंदर चिपचिपा सा ना रहे। अब लगेगा तो हम और भी ब्रेड क्रम्स डाल सकते हैं। अब थोड़ा सा नमक लेंगे और ऊपर से थोड़ी सी हरी धनिया डालेंगे। अब हम इसको चेक करेंगे, मुट्ठी में लेंगे और मुट्ठी में ज़्यादा चिपकना नहीं चाहिए और ये मिक्सचर अच्छे से बंधना चाहिए।
चलिए अब स्लरी बना लेते हैं। उसके लिए दो चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है और चार चम्मच मैंने मैदा लिया है। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और थोड़ा थोड़ा पानी करके इसको हम मिक्स करेंगे। इसके घोल को ज़्यादा भी पतला नहीं रखना है। देखिए इस तरीके से रखना है। चलिए अब कटलेट बना लेते हैं। अब थोड़े से मिक्सचर को हाथ में लेंगे, राउंड करेंगे, प्रेस करेंगे और थोड़ा सा ट्रायंगल की शेप दे देंगे। ये देखिए कितने बढ़िया कटलेट दिख रहे हैं। ये देखिए सब हमारे कटलेट बनके तैयार हैं। इसमें कम से कम बीस कटलेट बनेंगे हमारे। ये देखिए अब इस लरी में इसको डालेंगे और ऊपर ही रखेंगे, जितना मैदा है उतना नीचे निकल जाना चाहिए। अब ब्रेड क्रम्स में इसको डालेंगे और इसको साइड से अच्छी तरीके से कोटिंग कर देंगे। इसको हाथ से बहुत नहीं दबाना है, जितना लगेगा उतना लगाना है। इसको हाथ से प्रेस करके ब्रेड क्रम्स को बिल्कुल नहीं लगाना है। ये देखिए अब ऊपर हटा लेना है इसको। अब जितने भी हमारे कटलेट बचे हैं इसी तरीके से करके रख लेंगे और जितने ज़रूरत है उतने तलेंगे। बाकी अगर हमें स्टोर करना है तो एयर टाइट कंटेनर में करके फ्रीज़र में रख देंगे। अगर आपको दूसरे दिन बनाना है तो फ्रिज में रख दीजिए और दस पंद्रह दिन में बनाना है तो फ्रीज़र में डाल दीजिए। अब देखिए तेल भी हमारा गर्म हो गया है, कटलेट को तेल में डाल देंगे और गैस की आंच को हम मीडियम रखेंगे। बहुत कम भी नहीं रखना है और बहुत तेज़ भी नहीं रखना है। बहुत तेज़ रखेंगे तो कटलेट जल जाएंगे और बहुत कम रखेंगे तो तेल बहुत पिएंगे कटलेट। अब देखिए इसी तरीके से अलट पलट करके कटलेट को सेक लेंगे। देखिए कटलेट हमारे अब बिल्कुल रेडी हैं। अब जितनी ज़रूरत हो उतने हम बना लेंगे। चलिए अब हम प्लेट लगाते हैं। देखिए रेलवे कटलेट हमारे कितने अच्छे दिख रहे हैं, बहुत ही क्रिस्पी और बढ़िया बन के तैयार हैं। अब इसके साथ हम सॉस रखेंगे और थोड़ा सा बटर रखेंगे। चार मैंने ब्रेड लिए हैं। देखिए अब मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितने बढ़िया कटलेट बन के तैयार हैं, है ना बिल्कुल रेलवे वाले। अब भैया मुझसे रहा नहीं जा रहा है, कोई है नहीं तो मैंने सोचा मैं ही खा लेती हूँ। अब देखिए मैंने इसको बटर लगाया है और कटलेट लगाया है। अब सॉस के साथ मैं अच्छे से खाऊंगी। आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।